तयब अर्दुवान के तुलना कई लोग भारतिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी से करते हैं अर्दुवान 1994 में स्तानबुल के मेर से प्रधानमंत्री और राश्रपती के पत तक पहुँचे थे अर्दुवान और मोधी दोनों की राजनीती में गौरफ और धार्मिक राश्रवाद केंद्र में रहते हैं दोनों नेताओं के बारे में कहा जाता है कि ये लोग प्रेय राजनीती करते हैं नरेंद्र मोधी की पार्टी बीजेपी और मात्री संगठन आरेसस में भी अखंड भारत की बात होती है अर्दुवान 2014 में तुर्की के पहले एक्जेक्यूटिव राश्रपती बने थे कहा जाता है कि अपने कारेकाल में अर्दुवान ने आधुनिक तुर्की की पश्चिम परस्तनीती को पूरी तरह से बदल दिया और इसे बहु आयामी बनाया था अर्दुवान ने रूसी राश्रपती पुतिन से खरी भी बढ़ाई लेकिन सीरिया पर वो रूस से टकराई भी लीबिया में भी तुर्की ने सैने सलाहकारों को बीजा था इसके अलावा अजर्बैजान और आर्मीनिया के संभर्च में अर्दुवान ने खुलकर अजर्बैजान का समर्था किया वाशिंग्टन इनिस्टिक्यूट में तरकिश रिसर्च प्रोग्राम कनिदेशक सुनेर कगाप्तिया ने अर्दुवान पर असुल्कान इन ओटुमन नाम से एक कताब लिखिया इस किताब में उन्होंने लिखा है अर्दुवान ने सत्ता में रहने के दौराम खुद को उमीद से जादा मजबूर किया इराक, सीरिया और लीबिया में प्रभावी स्याने अभियान को अंजाम दिया और तुर्की की राजनितिक ताक्रता एहसास करवाया